हेलो दोस्तों, तो इस video में हम बात करने जा रहे हैं ANTARCTIC IMPULSIVE TRANSIENT ANTENNA उर्फ Anita के बारे में। तो आखिरकार ये है क्या, तो इसके बारे में हम लोग आज बात करने जा रहे हैं। तो उससे पहले आप इस चैनल को subscribe ज़रूर कर दें आईएएस ज़िंदगी को, और like और share ज़रूर कर दें video को, ठीक है। तो देखते हैं कि कॉन्टेक्स्ट है क्या। तो न्यूज़ के अनुसार नासा एक एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, ठीक है, उसके अनुसार एक इंडिकेशन हुआ है, पॉसिबिलिटीज़ है कि एक पैरेलल यूनिवर्स exist करता है, ठीक है, और वही अभी न्यूज़ में चल रहा है पूरे हेडलाइंस में, पूरे वर्ल्ड में। ANTARCTIC IMPULSIVE TRANSIENT ANTENNA और Anita ने एक लाइमलाइट कॉस्मिक रे सोवर सावर जो है एक डिस्कवरी किया है कि Anita जो है ice cube experiment एक के दौरान अंटार्कटिक में जो Anita को रखा गया है, प्लेस किया गया है, तो उसने जो सावर होता है कॉस्मिक रेज का, तो उसके अनुसार अनुमान लगाया जा रहा है कि एक और solar system exist करता है। तो आखिरकार Anita है क्या? तो, तो आप बात करेंगे कि Anita है क्या आखिरकार। तो ये डिज़ाइन किया गया है नासा के द्वारा। एक Anita एक इंस्ट्रूमेंट है जो रेडियो टेलीस्कोप इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है, जो कि डिटेक्ट करने के लिए बनाया गया है ultra high energy cosmic ray neutrinos, जो कि from a scientific balloon flying over Antarctica, ठीक है। एक साइंट बलून फ्लाई करता है, आप देख सकते हैं नेक्स्ट इमेज में। ये Anita जो है फर्स्ट नासा ऑब्जर्वेटरी है न्यूट्रिनोज का ऑफ एनी काइंड, और ये इन्वॉल्व करता है अरे ऑफ रेडियो एंटीनाज, आप देख सकते हैं फिगर में, attach to a helium balloon, ठीक है, बलून आप देख सकते हैं वाइट कलर का, which flies over the Antarctica ice sheet at thirty seven thousand metre, ठीक है। तो ऊपर में अंटार्कटिका के थर्टी सेवन थाउजेंड ऊपर में देखिए आप इस पिक्चर में आप देख सकते हैं ये बलून है और इसमें एंटीनाज लगे हुए हैं, ठीक है, अरेज ऑफ एंटीना, अरे बोला जाता है कि जो लार्ज नंबर ऑफ एंटीना जो कनेक्टेड रहता है उसका। तो आप देख सकते हैं कि एग्जाम के लिए, अ, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट कैसे है, तो आप पढ़ सकते हैं। तो देख सकते हैं कि एग्जाम के लिए पॉइंट ऑफ व्यू से कि जो the neutrinos have energy on the order of 1018 electron volt and they are capable of and they are capable of producing radio pulses in the ice because of the Askaryan effect, ठीक है। तो आप देख लीजिएगा कि अस्करियन इफेक्ट 1018 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ये सब इंपॉर्टेंट है। तो चलो न्यूट्रिनोज है क्या देख लेते हैं। न्यूट्रिनोज है हाई एनर्जी पार्टिकल जो पोज करता है no threat to us and pass through most solid object without any even noticing. Okay, neutrinos जो है कॉन्स्टेंटली बॉम्बार्ड करता है अर्थ में as per some estimate emerging from studies, ठीक है। 100 ट्रिलियन न्यूट्रिनोज पास करता है हमारे बॉडी से हर सेकेंड, तो हमें, हम लोग को फिर भी कोई इफेक्ट नहीं होता है, ठीक है। तो हमारे लिए खतरे की बात नहीं है न्यूट्रिनोज के।
ये हाई एनर्जी पार्टिकल होता है। तो ये इंटरेक्ट करता है मैटर के साथ या नहीं, अब हम देखते हैं, पढ़ते हैं इसमें। Rarely they interact with matter, but if they do smash into an atom, they produce a shower of secondary particles we, we can detect, which allows us to probe where they came from in the universe. ठीक है, तो इसी तरह जांच, इसी तरह अनुमान लगाया गया है कि और एक solar system exist हो सकता है, करता होगा। ठीक है, तो धन्यवाद दोस्तों इस video को।